हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज की वाली वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं cricket से कब, किस टाइम और कितनी अर्निंग स्टार्ट होती है। और इस वीडियो में हम लोग एक और बात डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान cricket टीम के जो प्लेयर्स हैं, चाहे वो बाबर आज़म हो, रिजवान हो, शाहीन शाह अफरीदी हो, ये जितने भी अभी प्लेयर्स का स्क्वाड बना हुआ है उनको मंथली पेमेंट कितनी देती है पीसीबी, ये सारी बातें आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कि cricket में कौन से लेवल से एक अर्निंग शुरू हो जाती है, मतलब आप लोगों को मंथली पेमेंट cricket देने लग जाती है, कौन सा ऐसा लेवल है। सबसे अभी हम लोग बेसिक से डिस्कस करते हैं। अभी जो हमारा बिल्कुल स्टार्टअप है वो बिल्कुल बेसिक से, जो बिल्कुल बेसिक होता है, अभी आपको बिल्कुल भी नहीं पता कि क्रिकेटर कैसे बनते हैं, क्या हिसाब है, उससे हम लोग डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए। जो सबसे पहला जो स्टेप होता है क्रिकेटर्स के लिए वो होता है अकेडमी। सबसे पहले आपने एक अकेडमी ज्वाइन करनी है, वहाँ पर आपको मंथली फ़ीस पे करनी होगी, चाहे वो आपकी फिफ्टीन हंड्रेड भी हो सकती है, टू थाउजेंड भी हो सकती है, थ्री थाउजेंड भी हो सकती है, फोर थाउजेंड भी हो सकती है। वो आपके ऊपर है कि आप कितनी अच्छी अकेडमी चूज़ करते हैं। अगर आपको अकेडमी के बारे में जानना है तो मेरी ये वाली वीडियो आ रही है, आप ये वाली वीडियो जाकर देख सकते हो, आई बटन में डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है। अभी ये हो गया हमारा अकेडमी लेवल। अकेडमी लेवल के बाद आता है हमारा क्लब लेवल। क्लब तक कैसे पहुंचते हैं? क्लब तक आपको अकेडमी ही पहुंचाती है। अकेडमी के अपने क्लब्स बने हुए होते हैं, उसके थ्रू आपको क्लब में वो रजिस्टर करा देती है ताकि आप लोग क्लब cricket खेल सको। मेन जो cricket है वो है क्लब cricket. क्लब cricket से आपका एक प्रोफेशनल लेवल cricket शुरू हो जाती है। क्लब के बारे में किसी और दिन डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्लब क्या है, क्या हिसाब होता है, वो सारी बातें हम लोग किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि वो लॉन्ग टॉपिक है। अभी हम लोग डिस्कस करते हैं कि क्लब के बाद जो लेवल आता है वो होता है डिपार्टमेंट cricket. मेरे ख्याल से पिछले दिनों डिपार्टमेंट cricket दोबारा रीओपन हो गया है। तकरीबन दो से तीन साल से डिपार्टमेंट बंद था, लेकिन पिछले दिनों में दोबारा पीसीबी की तरफ से अनाउंसमेंट आई है। मेरे ख्याल से, अगर ये गलत है तो प्लीज़ आप लोग मुझे सही करिएगा। जहाँ तक मुझे लगता है मेरे जो सीनियर्स थे वो कह रहे थे कि डिपार्टमेंट cricket ओपन हो चुका है। अगर गलत है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में सही कर दिएगा। तो इसके बाद डिपार्टमेंट cricket में आप लोगों को एक सर्टेन अमाउंट पे किया जाता है। डिपार्टमेंट क्या होता है? डिपार्टमेंट हमारा सुई गैस भी हो सकता है, हमारा यूबीएल cricket, यूबीएल बैंक जो है ये भी डिपार्टमेंट है, पीआईए का भी डिपार्टमेंट बना हुआ है, ब्लू एयरलाइन का भी बना हुआ है, के इलेक्ट्रिक का भी बना हुआ है, और जो बड़ी बड़ी कंपनी से इन सब के डिपार्टमेंट बने हुए होते हैं। वो देखती है जो अच्छा प्लेयर खेलने वाला है उसको वो चांस देती है अपने डिपार्टमेंट में। अभी हम लोग डिपार्टमेंट की अर्निंग के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हर डिपार्टमेंट की एक अलग अर्निंग होती है, एक अलग अमाउंट वो पे करती है प्लेयर को। जो क्राइटेरिया है वो डिपार्टमेंट से लेकर पाकिस्तान cricket टीम तक सेम होता है, लेकिन जो पेमेंट होती है वो अलग होती है। एक अंदाज़न आप लोगों को बता देता हूँ, डिपार्टमेंट क्रिकेटर की जो पेमेंट होती है वो आपके परफॉर्मेंस के ऊपर होती है।
अगर आपकी अच्छी परफॉर्मेंस है तो वो आपको हाई अमाउंट पे करेंगे, वो चाहे आपको लाखों में पे करें, हज़ारों में पे करें, वो डिपार्टमेंट के ऊपर है कि डिपार्टमेंट की कितनी कैपेसिटी है कि वो कितना पे कर सकती है आपको। फिर उसके बाद आता है हमारे पास first class cricket. First class cricket, जब आप लोग फर्स्ट क्लास cricket खेलने लग जाते हो तो वो आपको पीसीबी की तरफ से आपको मंथली चेक चेक आने लग जाते हैं। जो पीसीबी बनाती है फर्स्ट क्लास cricket का, मेरे ख्याल से 193 प्लेयर्स डिपार्टमेंट से उठाती है वो पीसीबी, और जब टूर्नामेंट जो बड़े बड़े प्लेयर्स खेलते हैं वहाँ से पीसीबी एक 193 प्लेयर का एक पूरा ग्रुप बनाती है जिनको वो मंथली अमाउंट करती है लाखों में। आप जब फर्स्ट क्लास cricket खेलोगे इंशाल्लाह, अगर आप लोगों ने कभी खेलना हुआ है, मतलब आप लोग फर्स्ट क्लास cricket तक पहुंचते हो, तो आपको पीसीबी एक मंथली अमाउंट पे करने लग जाएगी चेक की सूरत में। हर महीने आपका जो चेक है वो आपके बैंक में आ जाया करेगा। ये बात हो गई हमारी डिपार्टमेंट cricket और फर्स्ट क्लास cricket के बारे में कि भाई यहाँ से अर्निंग शुरू हो जाती है और बहुत ज़्यादा अर्निंग होती है। फिर उसके बाद आती है पाकिस्तान cricket टीम के बारे में। यार देखो, पाकिस्तान cricket टीम के बारे में एक पूरा क्राइटेरिया है। ये जो क्राइटेरिया ये डिपार्टमेंट के लिए भी इस्तेमाल होता है और फर्स्ट क्लास cricket के लिए भी इस्तेमाल होता है, लेकिन जो पेमेंट है वो बहुत, पेमेंट का बहुत डिफरेंस होता है। पाकिस्तान क्रिकेटर्स को जो पेमेंट है, जाहिर सी बात है वो इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहे हैं तो उनको बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट में पे किया जाता है, और जो डिपार्टमेंट cricket खेल रहे हैं उनको जाहिर सी बात है लो अमाउंट में पे किया जाएगा, क्योंकि एक जाहिर सी बात है ना, एक इंटरनेशनल खेल रहा है और एक डिपार्टमेंट खेल रहा है तो फ़र्क होता है पेमेंट में। तो इस वजह से मैंने आप लोगों को बता दिया कि भाई क्राइटेरिया एक ही है। क्राइटेरिया भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा जब जब पाकिस्तान क्रिकेटर्स की पेमेंट के बारे में बताऊंगा, उसमें आप लोगों को क्राइटेरिया भी समझाऊंगा, लेकिन जो अर्निंग है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। अभी मैं डिपार्टमेंट्स का इसलिए नहीं आप लोगों को बता रहा क्योंकि देखो, अगर मैंने अभी आपको डिपार्टमेंट का बता दिया ना, तो डिपार्टमेंट्स में ये हिसाब होता है कि हर डिपार्टमेंट अलग तरह की पेमेंट करता है। मतलब कुछ डिपार्टमेंट ज़्यादा अमाउंट में पे कर रहे होते हैं, कुछ डिपार्टमेंट कम अमाउंट में पे कर रहे होते हैं, तो इसलिए मैं डिपार्टमेंट की पेमेंट पे नहीं जा सकता। मुझे कुछ डिपार्टमेंट से ही पता है, कुछ की नहीं पता, तो इसलिए मैं डिपार्टमेंट cricket की पेमेंट पे नहीं जाऊँगा। हाँ, अगर आप लोगों को फर्स्ट क्लास cricket की पेमेंट के बारे में पूछना है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट्स में इस वीडियो का पार्ट टू का अनाउंसमेंट कर दें, तो मैं आप लोगों को इंशाल्लाह इसकी जो पार्ट टू होगा उसमें मैं फर्स्ट क्लास cricket की पेमेंट के बारे में बताऊँ बता दूंगा कि भाई इतनी पेमेंट देती है पीसीबी फर्स्ट क्लास क्रिकेटर को। उम्मीद है आप लोगों को डिपार्टमेंट cricket की पेमेंट के बारे में समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो ये मेरा इंस्टाग्राम आ रहा है, USERNAME है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, आप लोग वहां पर जाकर मुझसे कांटेक्ट करके पूछ भी सकते हैं। अब हम लोग डिस्कस करते हैं pakistani cricketers की मंथली पेमेंट के बारे में कि पीसीबी उनको मंथली पेमेंट कितना करती है। एक और बात मैं बता दूं, अब मैं आप लोगों को जो क्राइटेरिया बताऊंगा वही डिपार्टमेंट के लिए भी यूज़ होता है, वही फर्स्ट क्लास cricket के लिए भी यूज़ होता है, वही पाकिस्तान cricket टीम के लिए भी यूज़ होता है। तो क्राइटेरिया सेम है लेकिन पेमेंट अलग है। जो क्राइटेरिया वो ये क्राइटेरिया होता है, जो अच्छे प्लेयर्स होते हैं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्लेयर्स होते हैं, उनको कैटेगरीज वाइज डिवाइड कर दिया जाता है। टोटल चार कैटेगरीज होती है, लेकिन जो बेसिक कैटेगरी है वो होती है तीन कैटेगरी। एक होती है कैटेगरी ए, एक होती है कैटेगरी बी और एक होती है कैटेगरी सी। तीन कैटेगरीज में प्लेयर्स को डिवाइड कर दिया जाता है। जो बहुत अच्छा खेलने वाले, जो सीनियर तरीन प्लेयर्स होते हैं, अच्छा खेलने वाले प्लेयर्स होते हैं, उनको कैटेगरी ए में रखा जाता है। जो नॉर्मल प्लेयर होते हैं उनको कैटेगरी बी में रखा जाता है। जो बिल्कुल ही जूनियर प्लेयर होते हैं उनको कैटेगरी सी में रखा जाता है। और जो चौथी कैटेगरी है उसका नाम होता है एमर्जिंग कैटेगरी। उसके बारे में हम बिल्कुल एंड में डिस्कस करेंगे। ये मैंने आप लोगों के साथ एक क्राइटेरिया शेयर कर दिया कि भाई ये क्राइटेरिया है, ये क्राइटेरिया डिपार्टमेंट के लिए भी सेम है और फर्स्ट क्लास और पाकिस्तान cricket सबके लिए सेम होता है। लेकिन एक बात बता दूं, जो पेमेंट है वो अलग होती है, जो मंथली इनकम है वो अलग है, डिपार्टमेंट क्रिकेटर की अलग है, फर्स्ट क्लास क्रिकेटर की अलग है और पाकिस्तान cricket टीम के प्लेयर की अलग है। वो मैं आप लोगों के साथ अभी डिस्कस करने वाला हूँ पाकिस्तान क्रिकेटर्स की। एक और बात इसमें मैं इंक्लूड कर दूं, जो पाकिस्तान क्रिकेटर्स होते हैं उनका जो एक साल या दो साल या तीन साल का एक एग्रीमेंट साइन होता है पीसीबी के साथ कि वो एक साल तक पाकिस्तान cricket टीम से खेलेंगे और पीसीबी उनको एक साल तक हर महीने इतना पेमेंट करेगी। तो वो मैं आप लोगों को 2021 से 2022 के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था जिन जिन प्लेयर का, उनकी मंथली पेमेंट बता रहा हूँ। जो सबसे पहले जो आते हैं कैटेगरी ए में, वो आता है हमारे पास हसन अली, मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम और शाहीन शाह अफरीदी। ये सीनियर प्लेयर हैं और ये कैटेगरी ए में आते हैं, मतलब ये काफ़ी सीनियर और अच्छे खेलने वाले, तो इनको कैटेगरी ए में रखा गया है। जो आता है फिर उसके बाद आता है परफॉर्मेंस के ऊपर ये डिपेंड होती है कैटेगरी। अगर अच्छी परफॉर्मेंस है तो फिर उस हिसाब से उनको कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। इनको जो मंथली पेमेंट करती है पीसीबी वो करती है 1.25 मिलियन, मतलब तकरीबन साढ़े बारह लाख रुपया मंथली पेमेंट करती है पीसीबी इनको। अगर इनको डॉलर में कन्वर्ट करें तो 7,841 यूएस डॉलर बनता है कैटेगरी ए वालों की मंथली इनकम इतनी है। फिर इसके बाद हम लोग आते हैं कैटेगरी बी पर। जो कैटेगरी बी है उसमें आते हैं हमारे पास अजहर अली, फ़हीम अशरफ, फ़खर ज़मान, फवाद आलम, शादाब खान और यासिर शाह। ये हमारे पास कैटेगरी बी के प्लेयर हैं। इनकी जो मंथली इनकम है वो है nine lakh thirty seven thousand five hundred इनकी मंथली इनकम है कैटेगरी बी वालों की। अगर इसको हम लोग यूएस डॉलर में कन्वर्ट करें तो ये हमारे पास बनता है five thousand eight hundred eighty two US dollar. फिर इसके बाद आती है हमारे पास कैटेगरी सी। कैटेगरी सी में हमारे पास आबिद अली है, इमामुल हक है, हारिस रऊफ़ है, मोहम्मद हसनैन है, मोहम्मद नवाज़ है और नुमान अली और सरफराज अहमद है। ये हमारे पास कैटेगरी बी के प्लेयर्स हैं। इनकी जो मंथली पेमेंट है वो जो पीसीबी इनको मंथली पेमेंट करती है वो काफ़ी कम है कैटेगरी ए के मुकाबले। इनकी है five lakh sixty two thousand five hundred monthly income है जो पीसीबी इनको हर मंथ पे करती है। अगर हम लोग इसको यूएस डॉलर में कन्वर्ट करें तो हमारे पास बनते हैं three thousand five hundred twenty nine US dollar. Last category जिसको हम लोग कैटेगरी डी भी कहते हैं और इसका जो नाम है वो है एमर्जिंग कैटेगरी। इसमें टोटल तीन प्लेयर है, एक है इमरान भट्ट है, एक शाहनवाज दहानी और एक है उस्मान कादिर। अगर आपने वर्ल्ड कप देखा हो, जो वर्ल्ड कप हुआ था अभी रिसेंटली, उसमें ये तीन प्लेयर गए थे एज अ बैकअप। जो बैकअप के लिए रखे जाते हैं, अगर खुदा ना खास्ता कोई प्लेयर इंजर्ड हो जाए, कुछ मसला हो जाए, ये बैकअप के लिए एक एज अ बैकअप स्क्वाड जो होता है वो तीन प्लेयर्स का होता है, जिसमें मैंने अभी आप लोगों को नाम बता दिए।
जो ये 2021 से 2022 का जो शेड्यूल लॉन्च हुआ था मंथली पेमेंट का, उसमें इन लोगों की पेमेंट नहीं बताई पीसीबी ने। ये मैंने आप लोगों को टोटल पाकिस्तान टीम की मंथली पेमेंट के बारे में बता दिया और ये भी बता दिया कि कब से अर्निंग स्टार्ट हो जाती है, सब कुछ मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर दिया। अगर फिर भी अर्निंग से रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन है तो आप लोग मेरे इंस्टाग्राम पर आकर मुझसे पूछ सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपना बहुत सा ख्याल रखना। खुदा हाफिज़।